मैं डॉक्टर Amit Bhatnagar, पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हूँ और मैं ये प्रयास कर रहा हूँ जो अनुसंधान कार्य हम कर रहे हैं उसकी सही जानकारी और पूरी जानकारी किसानों तक पहुँचे ताकि उसका लाभ वो खेती में ले सकें। इसके लिए मैंने अपने चैनल पे एक प्लेलिस्ट बनाई है कृषि किसान, जो हिंदी में है। और भी बहुत सारी प्लेलिस्ट हैं जो एग्रीकल्चर के कोर्सेज से रिलेटेड हैं और स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल हैं जो बीएससी, एमएससी या पीएचडी कर रहे हैं। लेकिन किसानों तक सही बात पहुँचे और सही शब्दों में पहुँचे उसके लिए कृषि किसान है, जिसमें जो चर्चा रहती है वो हिंदी में रहती है। तो हिंदी में सुनने के लिए आप कृषि किसान प्लेलिस्ट के लेक्चर्स को देखिए। आज जो मैं बात करना चाहता हूँ यह है कि क्या जुताई करने से सूक्ष्म जीवों की संख्या कम हो जाती है या बढ़ जाती है या क्या प्रभाव होता है, सूक्ष्म जीवों की संख्या कैसे प्रभावित होती है जुताई करने से। देखिए, जो जैवांश पदार्थ हम मिलाते हैं उसको ह्यूमस बनाने का काम ये सूक्ष्म जीव ही करते हैं। सूक्ष्म जीवों की बहुत उपयोगिता है ज़मीन के अंदर। इसके लिए मैंने एक चर्चा कर चुका हूँ कृषि किसान में, वो आप देखिए सूक्ष्म जीवों का क्या कार्य है। बहुत उपयोगिता है सूक्ष्म जीवों की और सबसे महत्वपूर्ण जो कार्य है वो जैवांश पदार्थों को ह्यूमस में बदलना है और इसको डिकम्पोजिशन या अपघटन हम कहते हैं अंग्रेजी में, डिकम्पोजिशन कहलाता है। और इस डिकम्पोजिशन के माध्यम से ही जो जैवांश पदार्थ है, organic matter है, ह्यूमस में बदलता है और जैवांश पदार्थ के अंदर जो भी नाइट्रोजन, फास्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम है वो जमीन के अंदर आता है, फिर वो पौधों को उपलब्ध होता है। तो इसका मतलब यह हुआ कि बिना सूक्ष्म जीवों के जैव पदार्थों का अपघटन नहीं होगा और ना ही उसमें से पोषक तत्व निकलेंगे। तो इसका मतलब जैवांश पदार्थ ऐसा ही पड़ा रहेगा, जैसा डाला वैसे ही रहेगा अगर जमीन के अंदर सूक्ष्म जीव नहीं है तो। लेकिन ऐसा होता नहीं है, जमीन के अंदर सूक्ष्म जीव रहते हैं और जनरली एक ग्राम मिट्टी में एक करोड़ से ज़्यादा सूक्ष्म जीव रहते हैं। अब बात यह है कि सूक्ष्म जीवों की संख्या अच्छी होनी चाहिए ताकि ये जो अपना काम अच्छे ढंग से कर सकें और पौधों को लाभ मिले और खेत भी हमारा अच्छा रहे। तो इसमें जो प्रभाव डालने वाले बहुत से कारक हैं, लेकिन आज जो बात है वो जुताई की है। जुताई किस प्रकार से प्रभावित करती है। देखिए, जब जुताई करते हैं, हैरो करें, प्लाव करें, रोटावेटर करें, कल्टीवेटर चलाएं, जो भी करें, वो मिट्टी को खोलते हैं, मिट्टी खुलती है। तो जब मिट्टी खुलती है तो उसके अंदर हवा जाती है और जब हवा जाती है तो उसके अंदर ऑक्सीजन भी जाती है और हर जीव को ऑक्सीजन चाहिए अपनी वृद्धि के लिए, ग्रोथ के लिए। ये तो एक सामान्य सी बात है कि हमें हवा में ऑक्सीजन चाहिए, ऑक्सीजन के माध्यम से कोई भी जीव है, जंतु है, पौधे हैं, सब बढ़ते हैं। तो जब ये हवा अंदर जाती है तो उन सूक्ष्म जीवों को जब हवा मिलती है तो उनको ऑक्सीजन मिलती है तो उनकी वृद्धि अच्छी होती है। तो जुताई करने का प्रभाव ये होता है कि हवा का संचार बढ़ता है, वायु का संचार बढ़ता है, जिसे हम एरेशन कहते हैं। और इस एरेशन के बढ़ने से उनकी सक्रियता बढ़ जाती है और जब वो सक्रियता बढ़ जाती है तो वो अपना काम तेज़ी से करना शुरू कर देते हैं। मतलब जो जैव पदार्थ अपघटन कर रहे थे वो तेज़ी आ जाती है उसका अपघटन करने में, डिकम्पोजिशन करने में। तो जो उसके अंदर मिट्टी में जो पत्ती पड़ी है, तना पड़ा है पुराना, कोई जड़ पड़ी है या गोबर की खाद पड़ी है, कंपोस्ट पड़ा है, जो भी पड़ा है, उसका अपघटन, डिकम्पोजिशन बहुत तेज़ी से होने लगेगा जब हम जुताई करते हैं। तो अब क्या है, यही जैवांश पदार्थ इनका क्या है, भोजन है। अब क्या है, भोजन तो था, पहले हवा नहीं मिल रही थी, अब जुताई करने से हवा मिल गई तो भोजन को जल्दी खाना शुरू कर देंगे। तो जुताई करने से क्या होगा, सूक्ष्म जीवों की संख्या बहुत तेजी से बढ़ेगी। जब इतनी तेजी से बढ़ेगी तो अपघटन जो डिकम्पोजिशन है वो भी बहुत तेजी से होगा जैव पदार्थों का। जैव पदार्थ भी बहुत तेजी से डिकम्पोज होने लगेंगे। तो जो जैवांश पदार्थ हैं जब डिकम्पोज होंगे तो पोषक तत्व भी निकलेंगे। और लेकिन उसके साथ ये एक समस्या आ जाती है कि इतनी तेजी से डिकम्पोजिशन हो जाता है कि बहुत जल्दी पोषक तत्व निकलने लगते हैं और पौधों की जड़ें इतनी तेजी से ले नहीं पाती हैं। जब ले नहीं पाती हैं तो उनका नुकसान होने लगता है, मतलब पानी के साथ बह के नीचे चली जाएगी, नाइट्रोजन है तो गैस बन जाएगी, या खरपतवार है वो लेने लगेंगे तो खरपतवार बढ़ सकते हैं। तो डिकम्पोजिशन जो अपघटन हो रहा है जैवांश पदार्थों का बहुत तेजी से नहीं होना चाहिए। अगर बहुत तेजी से हुआ तो जैवांश पदार्थ एकदम से खत्म हो जाएगा, उसका धीरे धीरे अपघटन होना चाहिए। तो दो चीज़ें हैं, एक तो उसका अपघटन डिकम्पोजिशन होना चाहिए, बहुत तेजी से भी नहीं होना चाहिए। अब जुताई से क्या होता है, बहुत तेजी से संख्या बढ़ती है और जैवांश पदार्थ बहुत जल्दी जल्दी डिकम्पोज होता है तो उसकी संख्या में कम, आ, मतलब उसकी मात्रा में कमी आने लगती है। हालांकि ह्यूमस बनेगा लेकिन वो ह्यूमस फिर बनने की प्रक्रिया स्लो हो जाएगी और उसका अपघटन इतना तेजी से होगा कि सारा कार्बन जो है सूक्ष्म जीव खा लेंगे और जो लाभ हमको होता वो लाभ नहीं हो पाएगा। तो लेकिन ये समस्या तभी आती है जब आप बहुत ज़्यादा जुताई करते हैं। तो जुताई करना सूक्ष्म जीवों के लिए लाभदायक है क्योंकि उसके अंदर ये हवा का संचार बढ़ाता है, तो जड़ों को भी वायु मिलती है, सूक्ष्म जीवों को भी वायु मिलती है, ऑक्सीजन लेते हैं, उनकी संख्या बढ़ती है, काम अच्छा करते हैं। लेकिन अगर हम बहुत ज़्यादा जुताई करेंगे तो हमें नुकसान होने लगेगा। तो एक तो ये जो हवा का संचार इतनी तेज़ी से बढ़ेगा कि बहुत तेज़ी से, मतलब एकदम से उनकी संख्या बढ़ेगी और एकदम से सारा जैवांश पदार्थ खत्म कर देंगे, तो हमारी ज़मीन के अंदर जो ह्यूमस बनने की प्रक्रिया थी वो प्रभावित हो जाएगी, हमको उतना लाभ नहीं मिलेगा। एक तो ये होगा। दूसरा क्या होगा, जब बहुत ज़्यादा आप जुताई करेंगे तो मिट्टी के कण बहुत अलग हो जाएंगे, बहुत मिट्टी बारीक हो जाएगी, महीन हो जाएगी, और जब हवा चलेगी तो इस हवा के साथ मिट्टी के कण उड़ जाएंगे। अब उसी मिट्टी के कण में क्या है, सूक्ष्म जीव है, उसी मिट्टी के कण में जैवांश पदार्थ हैं, उसी मिट्टी के कण में पोषक तत्व हैं। इसका मतलब सारी की सारी चीज़ें आपके खेत से निकल के बाहर चली गई और ये हमको नज़र नहीं आता है कि मिट्टी किस तरह से हवा के साथ उड़ के जा रही है। दूसरा, महीन मिट्टी है, बारीक मिट्टी है, कण अलग अलग हो गए हैं, बारिश होगी तो बारिश के पानी के साथ जब पानी बहेगा खेत से, जहाँ जहाँ से बह के जाएगा मिट्टी को अपने साथ बहा के ले जाएगा। तो आप देखिए मिट्टी, जो पानी का रंग जितना गहरा भूरा होता जाता है, इसका मतलब मिट्टी उसके साथ बहती जा रही है। तो ज़्यादा जुताई आप करेंगे तो मिट्टी का अपरदन बढ़ जाता है, इसको अपरदन इरोजन कहते हैं। तो इरोजन होने से सूक्ष्म जीवों की संख्या भी कम हो जाएगी, जैवांश पदार्थ कम हो जाएगा, पोषक तत्व भी कम हो जाएंगे। तो ये समस्या आती है। तो आपको जुताई उतनी ही करनी है ताकि हमारा जैवांश पदार्थ भी बना रहे, सूक्ष्म जीवों की संख्या भी हमारी अच्छी बने रहे और अपरदन भी ना हो। तो जो विषय जो आज मैं ये बताना आपको चाह रहा हूँ कि जुताई करने से ये ज़्यादा जुताई करने से ये नुकसान होते हैं। हालांकि जुताई करना ज़रूरी इसलिए है ताकि हम बीज को अच्छी तरह से डाल सकें, बीज का जो अंकुरण है बहुत अच्छी तरह से हो सके और जीव जो बीज है उसकी जड़ों का विकास अच्छा हो, तो पौधे की विकास अच्छा होगा। तो आपको जुताइयाँ बहुत ज़्यादा नहीं करनी है, अगर करेंगे तो इसका प्रतिकूल प्रभाव जो है सूक्ष्म जीवों पे आने लगेगा, क्योंकि मृदा अपरदन बढ़ेगा और मृदा अपरदन बढ़ने से जैवांश पदार्थ कम होंगे और जैवांश पदार्थ कम होंगे तो सूक्ष्म जीव भी कम हो जाएंगे। और अगर हम जुताई बिल्कुल बंद कर दें, करें ही ना, जिसको हम जीरो tillage कहते हैं, तो जीरो tillage जब हम करेंगे, उसके अंदर जुताई नहीं करेंगे तो उसके अंदर हवा नहीं जाएगी, तो सूक्ष्म जीवों की सक्रियता कम हो जाती है, उनकी एक्टिविटी कम हो जाती है। तो जब उनकी सक्रियता, उनकी जो एक्टिविटी वो कम होगी तो जैवांश पदार्थ जो पड़ा है उसका अपघटन भी कम करेंगे, डिकम्पोजिशन कम करेंगे। तो जीरो tillage अगर हम कर देते हैं, शून्य परिकर्षण जिसे हम कहते हैं, शून्य कर्षण जिसे कहते हैं, तो वहाँ क्या होगा, जैवांश पदार्थ जमीन के अंदर पड़ा रहेगा और बहुत हल्का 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 डिकम्पोज होगा। तो ऐसे क्षेत्र जहाँ बहुत तेज़ी से डिकम्पोजिशन होता है वहाँ उसको हम रोकने के लिए जीरो tillage कर सकते हैं कुछ सालों के लिए, ताकि वो उसके अंदर धीरे धीरे उसका अपघटन बहुत तेज़ी से ना हो। तो अगर आप जुताई बिल्कुल नहीं करते हैं तो भी सूक्ष्म जीवों की संख्या कम हो जाएगी। वो इसलिए कम हो जाएगी क्योंकि उसके अंदर हवा का संचार आ, नहीं हो पा रहा है, लेकिन बनी रहेगी, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल खत्म हो जाएगी, बनी रहेगी, क्योंकि डिकम्पोजिशन क्या हो रहा है वहाँ स्लो हो रहा है। और ऐसे क्षेत्र में जहाँ शून्य परिकर्षण कर रहे हैं, जीरो tillage कर रहे हैं, जुताई करेंगे तो एकदम से जो है जैवांश पदार्थ का अपघटन होगा और वहाँ खत्म होने लगेगा। और दूसरी तरफ बहुत ज़्यादा जुताई कर रहे हैं तो मृदा अपरदन हो रहा है, वहाँ भी सूक्ष्म जीवों की संख्या पर कमी आएगी। तो इसलिए हमको एक सामान्य जुताई करनी चाहिए, ना तो बिल्कुल बहुत कम करनी चाहिए ना बहुत ज़्यादा करनी चाहिए। अब ये जो मैंने अभी आपको जीरो tillage वाली बात बताई, ये कुछ परिस्थितियों में लाभदायक होती है। अब ऐसा नहीं है कि आप जीरो tillage करेंगे तो organic matter बिल्कुल कम हो जाएगा, बना रहेगा क्योंकि जड़ें तो उसके अंदर है, बनी रहेंगी, लेकिन उनका डिकम्पोजिशन बहुत स्लो होगा, तो धीरे धीरे समय के साथ उसके अंदर जैवांश पदार्थ बढ़ेगा। तो यही कारण होता है जब हम जीरो tillage करते हैं, शून्य परिकर्षण करते हैं, तो उसके अंदर organic matter जो जैवांश पदार्थ की मात्रा धीरे धीरे बढ़ने लगती है, क्योंकि वहाँ सूक्ष्म जीवों की सक्रियता क्या है, कम है। तो ये एक अच्छी तकनीक होती है कि अगर जिन क्षेत्रों में जैवांश पदार्थ कम हो रहे हैं वहाँ पहले जैवांश पदार्थों को बढ़ाइए और उसके बाद जो है उसके हमें लाभ मिलेंगे। तो आप ऐसा ना सोचें कि हम ज़्यादा जुताई करेंगे तो हमको ज़्यादा लाभ मिलेगा, सूक्ष्म जीव उस पर ज़्यादा अच्छा काम नहीं करेंगे, मृदा अपरदन होने का चांस रहता है और हम नहीं करते हैं जुताई बिल्कुल, तो वहाँ जो है वायु संचार कम रहता है, तो सूक्ष्म जीव तो रहते हैं लेकिन उनकी सक्रियता उतनी ज़्यादा नहीं होती है। इसी कारण से धीरे धीरे उस वहाँ organic matter का डिकम्पोजिशन भी स्लो हो जाता है, धीरे हो जाता है। तो ये एक जुताई का प्रभाव मैंने आपको बताया, इसलिए अपने खेतों में आप बहुत ज़्यादा जुताई ना करें, ना बहुत कम करें, जितनी ज़रूरत है उतनी करें। इसलिए हम बोलते हैं मिनिमम tillage, मतलब कम, कम से कम जुताई करनी है। ऐसा नहीं कि जुताई की ज़रूरत तीन है, हमने पाँच कर दी, और हो सकता है दो जुताई से ही हमारा काम हो जाए तो दो जुताई करिए, दो ही हैरो कीजिए। तो ये आप मैंने बताया किस प्रकार से जुताई का प्रभाव सूक्ष्म जीवों पे पड़ता है। इसलिए आप बहुत ज़्यादा जुताई ना किया करिए, नहीं तो सूक्ष्म जीव भी कम होंगे, मृदा प्रदन कम होगा, जैवांश पदार्थ भी कम होगा। तो ये बात मेरी आपको समझ में आई होगी। आशा है, मुझे इस बात का विश्वास है कि आप मेरी इस बात को समझ गए होंगे। तो आप बहुत ज़्यादा जुताई अब खेत में नहीं करेंगे, उतनी ही करेंगे जितनी पौधे को, बीज को जमने के लिए ज़रूरत होती है। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो इस जानकारी से लाभान्वित हों, उनको भी लाभ मिले और नई तकनीकी जानकारी उनको मिलते रहे। इसके लिए आप कृषि किसान प्लेलिस्ट में जो चर्चा मैं करता हूँ उसको सुनिए। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।